गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम Physics चैप्टर चैप्टर आपका बारह है। इसमें हम पढ़ेंगे नाभिक, ठीक है? तो आज आपका पार्ट ये फर्स्ट है, ठीक है? और हम इसी का आज अध्ययन करेंगे। तो आप, ठीक है, आपका चैप्टर ठीक बारह है। तो देखते हैं हम पहली हेडिंग पहली हेडिंग आप पढ़ेंगे नाभिक, ठीक है? नाभिक की संरचना, ठीक है? तो देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले पढ़ेंगे द्रव्यमान संख्या, ठीक है। इसके बाद उसी के आगे हेडिंग पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखेंगे आगे हम, देखें क्या है। तो देखें आ, क्या कह रहा है, द्रव्यमान संख्या क्या है, ठीक है। देखेंगे क्या है ना, तो लिख इसमें क्या हम बताएंगे, नाभिक में न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन पाए जाते हैं, ठीक है। सबसे पहले नाभिक का पता करेंगे। देखें क्या है, आपको लिखना है, नाभिक में न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन पाए जाते हैं, ठीक, जिन्हें सम्मिलित रूप से न्यूक्लियॉन कहते हैं, ठीक है, जिन्हें सम्मिलित रूप से न्यूक्लियॉन कहते हैं, ठीक है। आपको हेडिंग डाल लेनी है नाभिक की संरचना, फिर इसके अंदर, ठीक है। तो लिखेंगे नाभिक में न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन पाए जाते हैं जिन्हें सम्मिलित रूप से न्यूक्लियॉन कहते हैं, ठीक। नाभिक में प्रोटॉनों की संख्या को परमाणु क्रमांक जेड से तथा प्रोटॉन एवं न्यूट्रॉनों की संख्या को द्रव्यमान संख्या कैपिटल ए कहते हैं, ठीक है। फिर देखिए द्रव्यमान संख्या तथा प्रोटॉनों की संख्या का अंतर कैपिटल ए माइनस जेड, ठीक, न्यूट्रॉनों की संख्या कहलाता है, ठीक है। नाभिक को निम्न प्रतीक द्वारा प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो देखें क्या है, तो ये आपका प्रतीक दिया हुआ है नाभिक का, ठीक है। तो क्या कहें, नाभिक को निम्न प्रतीक द्वारा प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। फिर देखें यहाँ पर आगे क्या है, ठीक, देखिए आगे क्या है, परमाणु द्रव्यमान मात्रक टी एम यू अथवा यूनिट, ठीक है। हेडिंग डालनी है, फिर इसके अंदर मतलब ये सूत्र है, अब इसको इसके अंदर हेडिंग डाल के, हेडिंग है परमाणु द्रव्यमान मात्रक अथवा यूनिट यू, ठीक है। तो हम क्या लिखेंगे, एक यू, चाहे लिख लें एक, ठीक है, एक यू बराबर चाहे एक, ठीक, एक ए एम यू लिख लें। तो देखिए क्या लिखेंगे, एक यूनिट बराबर क्या होगा, सिक्स की पावर सी, सी की पावर ट्वेल्व, ठीक है, कि एक परमाणु का द्रव्यमान, ठीक, बटे कितना, बारह। तो यहाँ पर सिक्स क्या है, परमाणु क्रमांक है, ठीक है, और ट्वेल्व क्या है, द्रव्यमान संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पर वन यूनिट बराबर क्या आ जाएगा, सिक्स सी ट्वेल्व के एक परमाणु का द्रव्यमान कितना होता है, one point nine nine two six four seven into ten की पावर माइनस का ट्वेंटी सिक्स किलोग्राम, फिर अपान कितना, ट्वेल्व लिख लेना है, ठीक है। आप देखें यहाँ पर ट्वेल्व से भाग देंगे one point nine nine two six four seven में, तो आपका आ जाएगा एक यूनिट बराबर एक दशमलव six six zero five four into ten की पावर माइनस का ट्वेंटी सेवन किलोग्राम, ठीक है। फिर देखें आगे, फिर देखिए क्या है, परमाणु द्रव्यमान का यथार्थ मापन, ठीक, द्रव्यमान स्पेक्ट्रोग्राफ द्वारा किया जाता है। किसी इलेक्ट्रॉन के एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित करने हेतु तो आवश्यक ऊर्जा को एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहते हैं, ठीक है। तो अगर पूछा जाए कि एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट किसे कहते हैं, तो बताना है किसी इलेक्ट्रॉन के एक वोल्ट विभवांतर द्वारा त्वरित करने हेतु तो आवश्यक ऊर्जा को एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कहते हैं। और एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बराबर आपको मान पता है one point six into ten की पावर माइनस का नाइन्टी वोल्ट, ठीक है। अब देखिए नाभिकीय अभिक्रियाओं में होने वाले ऊर्जा परिवर्तनों को मापने के लिए अत्यधिक बड़ा मात्रक उपयोग में लाया जाता है, जिसे मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का उपयोग किया जाता है, ठीक है। फिर देखते हैं आगे, ठीक, तो एक, ठीक, एक एम यू या एक यूनिट बराबर होता है या एक परमाणु द्रव्यमान मात्रक बराबर होता है 931 मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो ये इसका मान है, याद कर लेना। फिर देखिए आगे क्या है, ठीक, आगे आपका विभिन्न प्रकार के नाभिक हैं, ठीक है। तो विभिन्न प्रकार के नाभिक हेडिंग डाल के, ठीक है, नंबर एक हेडिंग डालना है समस्थानिक। तो समस्थानिक क्या है, परमाणु क्रमांक इसमें समान होता है। समस्थानिक में क्या होता है, वे ऐसे परमाणु, ठीक है, जिसमें क्या है, ऐस, ठीक, ऐसे समस्थानिक क्या होता है कि इसमें क्या होता है, समस्थानिक में परमाणु क्रमांक समान होते हैं परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न होती है, ठीक है। तो क्या कह रहा है कि परमाणु क्रमांक समान दिखेंगे इसमें, ठीक है, और क्या परंतु द्रव्यमान संख्या भिन्न होते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल में बता रहे हैं, जैसे कि वन एच वन, ठीक, one H two, one H three, ठीक है। वन क्या है, तो जो आपके, ठीक है, यहाँ पर जो जेड का मान है, मतलब परमाणु क्रमांक का मान है, वन वन दिया है तीनों में, ठीक है, समान मतलब है, ठीक है। और जो द्रव्यमान संख्या एक में वन दिया है, एक में टू दिया है, एक में थ्री दिया है। और वन किसके लिए, प्रोटियम के लिए, टू किसके लिए, ड्यूटेरियम के लिए, थ्री किसके लिए, ट्राइटी, ठीक, ट्राइटी, ट्राइटियम के लिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हाइड्रोजन है एच, तो लिखेंगे one H one, one H two, one H three. तो एक आपका वन एच वन क्या है, प्रोटियम है, वन एच टू क्या है, ड्यूटेरियम है, वन एच थ्री क्या है, ट्राइटियम है, ठीक है। तो ये हम कर लेंगे। तो हमें समस्थानिक पता हो गया कि इसमें क्या होता है, परमाणु क्रमांक के समान, मतलब कि जेड, जेड जो होता है परमाणु क्रमांक उस वो समान होता है और द्रव्यमान संख्या कैपिटल है वो क्या होती है, भिन्न भिन्न होती है, ठीक है। और हमने इसका, इसको जो है इसका प्रतीक बताया था आपको किस रूप में हम इसको लिखते हैं, तो आप वहाँ पर दिया भी था, ठीक है। फिर अब देखें अब आगे क्या है, दूसरी हेडिंग है समभारिक। समभारिक क्या है, तो इसमें जो समभारिक है इसमें होता है द्रव्यमान संख्या समान होती है, ठीक है। इसमें क्या होता है, द्रव्यमान संख्या मतलब कि कैपिटल ए समान होता है, परंतु जेड क्या होता है, परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न होता है, ठीक है। तो जेड होता है इसमें भिन्न भिन्न और कैपिटल ए क्या होता है, समान होता है। देखिए एग्जाम्पल से आप देखोगे, ठीक है, सिक्स सी यहाँ पर लिखा है सिक्स सी फोर फोर मतलब सी छः, छः की पावर सी, सी की पावर चौदह, ठीक है।
तो यहाँ पर छः क्या है, छः यहाँ पर परमाणु क्रमांक है और चौदह क्या है, द्रव्यमान संख्या है, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या है आपका कैपिटल ए, आप देखेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर जो आपका कैपिटल ए, ठीक, ए मतलब द्रव्यमान संख्या है, समान है, ठीक है, और परमाणु क्रमांक क्या है, जेड का मान भिन्न भिन्न है, मतलब कि छः एक में दिया, एक में सात दिया है। तो हम एग्जाम्पल में लिख लेंगे सिक्स सी फोर्टीन व सेवन एन फोर्टीन, ठीक है। फिर देखिए अगली हेडिंग सम न्यूट्रॉनिक डाल लेना है। तो सम न्यूट्रॉनिक क्या है, न्यूट्रॉनों की संख्या समान होती है। इसमें क्या होता है, न्यूट्रॉनों की संख्या क्या होती है, समान होती है, ठीक है। तो एग्जाम्पल दे देना है, क्या लिखेंगे, लिख लेंगे एग्जाम्पल में सिक्स सी थर्टीन व, ठीक है, सेवन एन फोर्टीन, ठीक है, बस ये लिख लेंगे। फिर देखिए आगे, ठीक, आगे हेडिंग है सम अवयवी। सम अवयवी क्या है, समान परमाणु परमाणु क्रमांक व समान द्रव्यमान संख्या होती है। समावयवी में क्या होता है, समान परमाणु क्रमांक होता है व समा, समान द्रव्यमान संख्या होती है, ठीक है। फिर देखिए नाभिक का आकार, तो नाभिक का आकार क्या है, यदि नाभिक की त्रिज्या कैपिटल आर हो तथा द्रव्यमान संख्या कैपिटल ए हो, ठीक है, मतलब नाभिक के आकार में हेडिंग डाल के इसके अंदर लिखना है कि नाभिक की त्रिज्या कैपिटल आर हो, द्रव्यमान संख्या कैपिटल कैपिटल ए हो, तो आपका क्या हो जाएगा, ठीक हो जाएगा चार बटे तीन पाई आर क्यूब, ठीक, अनुक्रमानुपाती कैपिटल ए, ठीक है, कैपिटल आर अनुक्रमानुपाती, ठीक है, यहाँ पर क्या हो जाए कैपिटल ए की पावर क्या आ जाएगा वन बाई थ्री, ठीक है, यहाँ पर चार बटे तीन और पाई यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसको नियतांक मान लिया जाएगा, तो आपका बचेगा कैपिटल आर, ठीक, आर कितना, कैपिटल आर अनुक्रमानुपाती ए की पावर वन की पावर तीन, इसको लिख सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आपको लिख लेना है कैपिटल आर बराबर are not ए की पावर वन बाई थ्री, ठीक है, हो जाएगा। फिर देखिए आगे, तो यहाँ पर are not क्या है, अनुक्रमानुपाती चिन्ह हटा है तो बराबर में are not यहाँ पर नियतांक है, ठीक है। इसके बाद देखें ठीक क्या है, तो लिखेंगे हम नीचे क्या, अर्थात नाभिक त्रिज्या द्रव्यमान संख्या के घनमूल के समानुपाती होती है, ठीक है। तो क्या बताना है, नाभिक त्रिज्या जो होती है कैपिटल आर वो द्रव्यमान संख्या के घनमूल के, घनमूल मतलब वन बाई थ्री, ठीक है। तो यहाँ पर द्रव्यमान संख्या क्या है, कैपिटल ए, ठीक है, कैपिटल ए के घनमूल के समानुपाती होती है, ठीक। यहाँ are not एक नियतांक है जिसका मान one point two into ten की पावर माइनस का फिफ्टीन मीटर होता है, ठीक है। नाभिक की त्रिज्या नापने के लिए एक अन्य मात्रक फेमटोमीटर अथवा फर्मी जिसको बोलते हैं, ठीक है, इसी को बोलते हैं फेमटोमीटर या फर्मी, ठीक, का उपयोग किया जाता है। वन फर्मी बराबर मतलब एक फेमटोमीटर बराबर होता है टेन की पावर माइनस का फिफ्टीन मीटर, ठीक है।
फिर देखिए अगला क्वेश्चन इसे संबंधित क्या है, किसी द्रव्यमान संख्या कैपिटल ए के लिए नाभिकीय घनत्व का आंकिक मान ज्ञात करो। क्वेश्चन कह रहा है कि किसी द्रव्यमान संख्या कैपिटल ए के लिए नाभिकीय घनत्व का आंकिक मान ज्ञात करें। हमें फार्मूला लगाना है घनत्व बराबर द्रव्यमान बटे आयतन। तो क्या हो जाएगा, द्रव्यमान बराबर हम लिखेंगे यम इंटू ए, ठीक है। तो यम एक मतलब यम क्या है, प्रोटॉन या न्यूट्रॉनों का द्रव्यमान है, ठीक है। और इसके बाद देखिए आगे क्या करेंगे हम, हम लिखेंगे आयतन बराबर, ठीक है। तो यहाँ पर लिखेंगे ये आयतन बराबर चार बटे तीन पाई आर क्यूब सूत्र हो जाएगा, ठीक है। तो लिख लेंगे चार बटे तीन पाई आर क्यूब. फिर देखें क्या किया, चार बटे तीन पाई, ठीक है, आर का मान रख लेंगे। तो कैपिटल आर का क्या लिखेंगे, R naught cube into A, जो अभी हमने ऊपर पढ़ा है, ठीक है। इसके बाद देखिए घनत्व बराबर, ठीक है, द्रव्यमान, ठीक, तो द्रव्यमान का क्या लिखेंगे, यम इंटू ए अपान, ठीक है, चार बटे तीन पाई, फिर कोष्टक के अंदर R naught cube into A, ठीक है, बराबर। तो इसमें हम गुणा कर लेंगे तो आ जाएगा, कितना आ जाएगा, तीन यम, ठीक, बटे, ठीक, four pi R naught cube, पहले का चौथे में गुणा दूसरे के तीसरे में, तो इतना आएगा। फिर देखें इसके बाद यम क्या है, यहाँ पर प्रोटॉन का द्रव्यमान है, प्रोटॉन का द्रव्यमान का मान कितना होता है, one point six seven into ten की पावर माइनस का ट्वेंटी सेवन, तो यहाँ पर रख लेना है। और पाई का मान तीन दशमलव एक चार, ठीक, इंटू are not का मान क्या लिखना है, one point two into ten की पावर माइनस का फिफ्टीन लिख लेंगे, हल कर लेंगे, ठीक है। हल करने पर हमारा आएगा टू इंटू टेन की पावर सेवेंटीन किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, ठीक है। तो ये हो जाएगा। अब देखें अगली हेडिंग, ठीक, हेडिंग है द्रव्यमान क्षति तथा बंधन ऊर्जा, ठीक है। तो देखें द्रव्यमान क्षति हमको पढ़ना है, क्या है, और न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन मिलकर नाभिक का निर्माण करते हैं, ठीक है। प्रोटॉन तथा न्यूट्रॉन, ठीक है, यहाँ पर क्या है, न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन मिलकर नाभिक का निर्माण करते हैं, ठीक। इस प्रक्रिया में द्रव्यमान की क्षति होती है, द्रव्यमान की होने वाली या क्षति, ठीक, ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। क्या कह रहा है, न्यूट्रॉन तथा प्रोटॉन मिलकर नाभिक का निर्माण करते हैं, ठीक। इस प्रक्रिया में द्रव्यमान की क्षति होती है, द्रव्यमान की होने वाली या क्षति, ठीक, ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो जाती है। फिर देखिए आगे इसी के, इसी का फार्मूला है, ठीक, डेल्टा यम बराबर ब्रैकेट के अंदर जेड एम पी फिर प्लस, तो आपको पता है कि जेड क्या है, तो जेड आपका परमाणु क्रमांक है, ठीक है, और यम, यम पी मतलब प्रोटॉन का द्रव्यमान है। तो हम इसको पढ़ेंगे किस तरह, हम इसको पढ़ेंगे परमाणु क्रमांक, ठीक, इंटू प्रोटॉन का द्रव्यमान प्लस ब्रैकेट के अंदर कैपिटल ए माइनस जेड दिया है, मतलब कि आ, मतलब कि द्रव्यमान संख्या माइनस परमाणु क्रमांक, ठीक है। फिर इसके बाद ब्रैकेट बंद है यम एन, तो यम एन क्या है, तो ये न्यूट्रॉन का द्रव्यमान, फिर माइनस कैपिटल यम, तो यहाँ पर कैपिटल एम क्या है, द्रव्यमान है, ठीक। ब्रैकेट के अंदर कैपिटल ए इंटू जेड दिया है, तो परमाणु क्रमांक इंटू द्रव्यमान, मतलब कि द्रव्यमान संख्या इंटू परमाणु क्रमांक, ठीक है। फिर देखिए आगे क्या है, हम नीचे से लिखेंगे, सूत्र आपको मालूम हो गया, ठीक है। तो अब देखेंगे क्या लिखेंगे, हम लिखेंगे नाभिक में से, ठीक, नाभिक में तो आपका डेल्टा एम, ठीक है, डेल्टा एम क्या है आपका, तो आपको पता है कि यहाँ पर हमें क्या निकालना था, ठीक है, तो हमें यहाँ पर आप निकालना क्या है हमें, तो हम लिखेंगे नाभिक में से समस्त प्रोटॉनों को तथा समस्त न्यूट्रॉनों को निकालने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा को को बंधन ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। बंधन ऊर्जा का मान द्रव्यमान क्षति पर निर्भर करता है, ठीक है। और हम क्या लिखेंगे इसको, लिख लेंगे बी इंटू ई बराबर डेल्टा एम सी स्क्वायर, ठीक है। ब्रैक अब सूत्र बन जाएगा बी इंटू ई बराबर, ठीक है, क्या बन जाएगा, Z M P plus A minus Z M N minus M, ठीक है, और ब्रैकेट के अंदर ए इंटू जेड, ठीक है, ब्रैकेट बंद इंटू सी स्क्वायर। तो ये आपका डेल्टा एम का मान है, रख लेंगे द्रव्यमान, ठीक है, द्रव्यमान इंटू प्रकाश की चाल का स्क्वायर दिया है, तो ये आ गया आपका, ठीक है, द्रव्यमान क्षति डेल्टा एम है। फिर देखें आगे क्या है, इसके बाद जो बी इंटू ई है ये क्या है, बॉन्डिंग एनर्जी है, मतलब बंधन ऊर्जा है, ठीक है। तो यहाँ पर हम इसको लिख लेंगे। और डेल्टा एम क्या है, द्रव्यमान क्षति का ये आपका ऊपर फार्म, फार्मूला दिया हुआ है, ठीक है। डेल्टा एम को द्रव्यमान क्षति से प्रदर्शित करेंगे। फिर देखें आगे, फिर हम लिखेंगे यदि नाभिक में उपस्थित कणों की संख्या कैपिटल ए हो तब नाभिक के लिए प्रतिकण बंधन ऊर्जा क्या हो जाएगी, बॉन्डिंग एनर्जी अपान ए, ठीक, बराबर Z M P plus A minus Z M N minus M, ठीक, ब्रैकेट के अंदर ए इंटू जेड, ठीक, into C square upon capital A, ठीक है। तो ये कहा जा रहा है कि, ठीक है ना, अब इसके आगे देखें क्या है, प्रतिकण बंधन ऊर्जा का मान अधिक होने पर नाभिक अधिक स्थायी होता है, ठीक है, अर्थात प्रतिकण बंधन ऊर्जा नाभिक के स्थायित्व को प्रदर्शित करती है। प्रयोगों के अनुसार प्रतिकण बंधन ऊर्जा एवं द्रव्यमान संख्या के संगत प्राप्त ग्राफ निम्न है। तो आपको ग्राफ दिख रहा है, ठीक, ग्राफ बनाना है, इसके बाद देखेंगे आगे क्या करें। उपरोक्त वक्र से स्पष्ट है, ठीक, कि ऐसे नाभिक जिनके लिए द्रव्यमान संख्या साठ अथवा साठ से कम है उनके लिए प्रतिकण बंधन ऊर्जा का मान कम होता है, अर्थात ऐसे नाभिक अस्थायी होते हैं। कुछ विशेष द्रव्यमान संख्याओं के संगत प्रतिकण बंधन ऊर्जा का मान आसपास के क्षेत्रों से अधिक प्राप्त होता है। तो इन संख्याओं को जादुई संख्याएँ कहते हैं। प्रायः हल्के नाभिक संलयित होकर मध्यवर्ती नाभिकों में परिवर्तित होने की चेष्टा करते हैं। तो इस प्रक्रिया को नाभिकीय संलयन कहते हैं। ठीक है, यदि देखें आगे क्या है, ठीक आगे देखेंगे हेडिंग क्या है, नाभिकीय बल। तो देखिए नाभिकीय बल क्या है, नाभिकीय बल नाभिक में नाभिक नाभिकीय बल में क्या है, तो देखेंगे। ठीक, नाभिक में कण के मध्य लगने वाले वाले बल को क्या कहते हैं, नाभिकीय बल कहते हैं। ठीक है, इसके बाद देखिए नाभिकीय बल दो प्रकार के होते हैं, नंबर एक प्रबल नाभिकीय बल, नंबर दो दुर्बल नाभिकीय बल। तो प्रबल नाभिकीय बल क्या है, नाभिक में प्रोटॉन तथा प्रोटॉन के मध्य प्रतिकर्षण बल कार्य करता है। ठीक है, प्रबल नाभिकीय बल में क्या है, नाभिक में प्रोटॉन तथा प्रोटॉन के मध्य प्रतिकर्षण बल कार्य करता है। इसके पश्चात भी नाभिक के स्थायित्व का कारण यह है कि नाभिक में न्यूक्लियनों के मध्य एक प्रबल बल कार्य करता है जो कि वैद्युत बल की तुलना में सौ गुना अधिक प्रभावी होता है, प्रबल नाभिकीय बल कहलाता है। ठीक है, अब देखिए दुर्बल नाभिकीय बल अथवा अन्योन्य क्रिया। तो क्या है, कुछ मूल कणों के उत्सर्जन को एक अन्य प्रकार के बल द्वारा समझाया जा सकता है, ठीक, जिसे दुर्बल नाभिकीय बल अथवा अन्योन्य क्रिया कहते हैं। ठीक, नाभिकीय बलों के कुछ विशेष गुणधर्म इस प्रकार हैं। किस प्रकार देखिए, नाभिकीय बल आवेश पर निर्भर नहीं करते हैं। तो अर्थात दो प्रोटॉनों के मध्य अथवा दो न्यूट्रॉनों के मध्य, ठीक है, अथवा एक प्रोटॉन व एक न्यूट्रॉन के मध्य लगने वाला बल समान परिमाण का होता है। ठीक है, नाभिकीय बलों की परास बहुत ही अल्प होती है, परंतु इस परास के अंदर नाभिकीय बल वैद्युत बल की तुलना में सौ गुना अधिक भारी होता है। ठीक है, फिर देखिए क्या है, नाभिकीय बल केंद्रीय बल नहीं होते हैं। तीसरा नंबर। चौथा नंबर क्या है, नाभिकीय बल सामान्यतः आकर्षण प्रकृति के होते हैं, परंतु न्यूक्लियानों के मध्य दूरी एक फर्मी की कोटि से कम होने पर इनके मध्य प्रतिकर्षण बल कार्य करता है। ठीक है, फिर देखिए नाभिकीय विखंडन क्या है, तो नाभिकीय विखंडन क्या है, तो देखेंगे नाभिकीय विखंडन, ठीक, दिसंबर ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन की ये खोज है, जो कि जर्मन ऑटो हॉन ने तथा इनके सहायक स्ट्रासमैन द्वारा की गई। ठीक है, तो ये नाभिकीय जो विखंडन है वो ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को इसकी खोज हुई और जर्मन के जो ऑटो हान और इनके सहायक जो मित्र थे वो स्ट्रासमैन द्वारा की गई थी। ठीक, किसी भारी नाभ, अब इसका नाभिकीय विखंडन की ये डिफिनीशन देखें क्या है, क्या मतलब है, तो देखें क्या है, किसी भारी नाभिक का, किसी भारी नाभिक का दो या अधिक नाभिकों में टूटने की प्रक्रिया को नाभिकीय विखंडन कहते हैं। तो इस प्रक्रिया में द्रव्यमान क्षति के कारण अत्यधिक मात्रा ऊर्जा उत्सर्जित होती है, अतः यह ऊर्जा स्रोत के रूप में कार्य करता है।
फिर देखेंगे आगे, प्रकृति में प्राकृतिक यूरेनियम निम्न अनुपात में पाया जाता है, जैसे कि बार बानवे यूरेनियम दो सौ चौंतीस अनुपात है बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस, ठीक है, अनुपात है बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस, ठीक है। तो इसको हम क्या लिखेंगे, जीरो दशमलव जीरो जीरो छः, जीरो दशमलव सात लिखा है, निन्यानवे पॉइंट थ्री, तो ये इसके लगभग है, ठीक है। फिर देखें आगे क्या है, बानवे यूरेनि-, यूरेनियम दो सौ अड़तीस को विखंडन में प्रयुक्त नहीं किया जाता है, क्योंकि इसका विखंडन केवल लगभग एक मिलियन इलेक्ट्रॉन ऊर्जा के न्यूट्रॉन्स द्वारा ही संभव है, ठीक है। फिर देखिए बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस का विखंडन मंद न्यूट्रॉन जिनकी ऊर्जा एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट कोटि की होती है तथा उष्मीय अथवा तापीय न्यूट्रॉन जिनकी ऊर्जा zero point zero two five electron volt के लगभग होती है के द्वारा ही संभव है। फिर देखिए हेडिंग है विखंडन अपक्रिया। विखंडन अपक्रिया क्या है, बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस plus, plus O N one arrow, ठीक है, आपका क्या है जीरो एन वन थी एरो क्या है बानवे यूरेनियम दो सौ छत्तीस जो कि अस्थायी है। फिर देखिए एरो छप्पन बेरिलियम एक सौ चवालीस प्लस क्या है आपका छत्तीस क्रिप्टॉन थी eighty nine plus, plus three zero N one plus दो सौ एम ठीक इलेक्ट्रॉन मतलब मिलियन इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है। तो आपको ये आपकी ये डिफिनीशन है। फिर देखें आगे क्या है, तो आगे देखिए क्या है, बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस नाभिक के विखंडन प्राप्त तीन न्यूट्रॉन अनुकूल परिस्थिति, परिस्थितियां प्राप्त होने पर तो यूरेनियम नाभिकों के आ, को रखकर इसी प्रकार विखंडन करते हैं। ठीक, इस प्रकार जो विखंडन होता है विखंडन की श्रृंखला बन जाती है तथा प्रत्येक पद के साथ विखंडन की संख्या तीव्र गति से बढ़ती जाती है। ठीक, यह प्रक्रिया अनियंत्रित श्रृंखला अपक्रिया भी कहलाती है। फिर देखें आगे, तो यदि विखंडन अपक्रिया इस प्रकार विखंडित की जाए कि उसमें वृद्धि हो या कमी हो अथवा अपक्रिया ऐसे स्तर पर स्थायी रहे, ठीक, जिससे अपक्रिया में मुक्त ऊर्जा सदैव विस्फोटक की सीमा से कम रहे, तो उसे नियंत्रित श्रृंखला अपक्रिया कहते हैं, ठीक है। फिर देखिए इसके लिए आवश्यक है कि प्रत्येक जो आपके निकलने वाले ठीक है, प्रत्येक सेकेंड में निकलने वाले तथा प्रति सेकेंड बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस में अवशोषित होने वाले न्यूट्रॉनों की संख्या समान रहे, ठीक है। अब देखिए क्या है हेडिंग, पुनरुत्पादन गुणांक। तो देखें क्या है, के बराबर किसी स्तर पर न्यूट्रॉनों की संख्या अपान पहले वाले स्तर पर न्यूट्रॉनों की संख्या, ठीक है। फिर देखिए के बराबर वन होने पर श्रृंखला अपक्रिया नियत दर से चलती जाएगी तो नियंत्रित है। फिर के ग्रेटर देन वन जब उत्पन्न ऊर्जा विस्फोटक सीमा से अधिक होगी तो अनियंत्रित हो जाएगी। फिर देखिए श्रृंखला को प्रभावित करने वाले कारक क्या हैं, तो देखिए हम लिखेंगे बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस द्वारा न्यूट्रॉनों की अवशोषित ठीक है, अवशोषित करना, क्योंकि विखंडन के परिणाम स्वरूप उत्पन्न न्यूट्रॉनों की ऊर्जा अत्यधिक होती है। ठीक, अतः इन्हें मंदकों जैसे भारी जल की सहायता से मंदित करते हैं। ठीक है, फिर दूसरा क्या है, विखंडनीय पदार्थ का द्रव्यमान क्रांतिक द्रव्यमान से कम होता है। ठीक है, तो अब देखें आगे, हेडिंग है नाभिकीय भट्टी। तो नाभिकीय भट्टी क्या है, वह समायोजन जिसमें रेडियो एक्टिव पदार्थ के नियंत्रित विखंडन से ऊर्जा उत्पन्न की जाए, नाभिकीय भट्टी कहलाती। इसके मुख्य मुख्य भाग देखेंगे। नंबर एक ईंधन। तो ईंधन के रूप में बानवे यूरेनियम 235, थोरियम 232, प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस इत्यादि का उपयोग करते हैं। ठीक, यूरेनियम इस प्रकार चुना जाता है कि उसमें बानवे यूरेनियम 235 की मात्रा अधिक हो, इसे समृद्ध यूरेनियम कहते हैं। ठीक है, मंदक क्या है, तीव्रगामी, ठीक ठीक है, तीव्रगामी जीरो एन वन को धीमा करने के लिए प्रयुक्त पदार्थ को मंदक कहते हैं। ठीक है, और मंदक के रूप में समानता भारी पानी डी टू ओ के आकार आदि का प्रयोग होता है। ठीक है, तो देखें आगे यहाँ पर, ठीक है, आपका क्या ये चित्र बना हुआ है, चित्र को आपको बनाना है। ठीक है, आप देखें आगे क्या है। ठीक है, नियंत्रक क्षण तो देखें क्या है, विखंडन की दर को नियंत्रित करने हेतु भट्टी में कैडमियम की छड़ प्रयुक्त की जाती है, क्योंकि कैडमियम जीरो एन वन का उच्च युक्त अवशोषक है। ठीक है, फिर देखें शीतलक क्या है। शीतलक भट्टी में उत्पन्न ऊर्जा को बाहर निकालने के लिए शीतलक जैसे जल, भारी जल, कार्बन डाइऑक्साइड आदि का उपयोग करते हैं। सुरक्षा कवच हेडिंग देखेंगे तो नाभिकीय भट्टी के चारों ओर कार्य करने वाले व्यक्तियों को, ठीक, व्यक्तियों को नाभिकीय भट्टी के चारों ओर कार्य करने वाले व्यक्तियों को विकिरणों से बचाने के लिए इसके चारों ओर कंक्रीट व इस्पात की एक दशमलव पाँच मीटर कम से कम मोटी दीवार बनाई जाती है। ठीक है, कार्य प्रणाली देखेंगे, श्रृंखला क्रिया को प्रारंभ करने के लिए नियंत्रक क्षणों को धीरे धीरे बाहर निकाला जाता है। फलस्वरूप क्या होता है, देखिए अवशोषित होने वाले ओ एन वन की संख्या घट जाती है तथा विखंडन हेतु ओ एन वन उपलब्ध हो जाते हैं। ये जो आपके ओ एन वन, ठीक है, क्या होता है, जीरो एन वन विखंडन करते हैं। ठीक, जिससे क्या होता है, अधिक अधिक जो आपके न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है, उत्पन्न करते हैं तथा मंदक से गुजरते हुए निरंतर टक्कर करते हैं तथा मंदित दूर मंदित कर लिए जाते हैं। मंदित जी जीरो न्यू, न्यूट्रॉन वन क्या है, पुनः विखंडन करते हैं तथा ये श्रृंखला क्रिया निरंतर रूप से चलती रहती है। ठीक, नियंत्रक क्षणों को इस प्रकार व्यवस्थित करते हैं कि विखंडनों की संख्या नियत रहे, उत्पन्न ऊर्जा को शीतलक की सहायता से उचित स्थान तक पहुंचा दिया जाता है। ठीक है, फिर देखेंगे हेडिंग क्या है, नाभिकीय संलयन। तो देखेंगे नाभिकीय संलयन क्या है। तो नाभिकीय संलयन हम ठीक अगली क्लास में इसका अध्ययन करते हैं। ठीक है, thanks class, thanks for watching this video.